कम्याबी सुबह की तरह होती है, मांगने से नहीं, जागने से मिलती है जय हिन दोस्तों इस वीडियो में हम भीणों की तुलना करना सिखेंगे Compare up fraction और दो भीण दिया हो तो उन दोनों में कौन सी भीण बड़ी है इसका पता लगाने के लिए सबसे आसान तरीका हम पहले ऐसे तीर कर देंगे मतलब की पहले इसको गुना कर देंगे 4 इंटू 5 अब फिर इसको गुना कर देंगे 5 गुने 3 पंचव का कितना हो गया? 20 पंचती है 15 चुकि यह 20 बड़ा है तो हम बड़ा कची ऐसे कर देंगे यह देखिए दोस्तों यहाँ पर 20 पहले दिया हम इधर आ गया इधर कौन है? इधर 4 बटा में 5 दिया है इधर क्या दिया हुआ है? 3 बटा में 5 दिया हुआ है दूसरा एधर लेंगे लिखा है अगर 3 बटा में 8 और 5 बटा में 6 इन दुन में कौन बड़ा है? तो पहले 3 में 6 से गुना करेंगे 3 गुने 6 फिर 8 में 5 से गुना करेंगे 8 गुने 5 तिन चक 18 आठ पचे 40 देखेंगे कि यहाँ पर 40 क्या है? बड़ा है जब इधर वाला यह बड़ा हो गया इसका मतलब कि यह अगिन क्या है? बड़ी है तो लिख देंगे 3 बटा में 6 अगर यहाँ देखेंगे अब 4 में 7 से गुना कर देंगे 4 गुने 7 अब फिर इसमें कर देंगे 6 गुने 8 आपको क्योवल यहीं बात ध्यान रखना है कि इस संख्या को पहले गुना करना है तो इसको इसे से हमने गुना कर दिया अब इसको इसे से गुना करेंगे क्रस मल्टिपिलिकेशन अर्था 33 गुना करना है सच्चव का 28 अर्चप 48 फिर यह बड़ा हुआ तो हम ऐसे कर देंगे इसका मतलब कि 4 बटा 6 छोटी है 8 बटा में 7 क्या है बड़ा है इस प्रकार भीनों की तूलना करके आप बड़ा यह छोटा मालूम कर सकते हैं दोश्तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं